आजकल बड़ी companies एआई का इस्तेमाल कर रही है लोगों को हायर करने के लिए। आज के tech check episode में मैं रजत सेठ आपको बताऊंगा क्या होती है AI Resume Screening और कैसे आप इस स्क्रीनिंग को पास कर सकते हैं जिससे आपकी जॉब पक्की हो जाएगी। तो चलिए आज का एपिसोड शुरू करते हैं। नौकरी में सिलेक्ट होने के लिए पहले आप कंपनी को अपना रिज्यूमे देते हैं और फिर अगर कंपनी को आप सही लगते हैं तो वो आपको इंटरव्यू के लिए बुलाती है। इंटरव्यू देने के बाद आपको जॉब के लिए सिलेक्ट किया जाता है। अब पहले सिलेक्टर्स ये प्रोसेस मैनुअली करते थे, यानी वो एक एक करके सारी रिज्यूमेस चेक करते थे और उसके बाद बेस्ट कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाता है। ये चीज़ काफ़ी समय लेती है, जिसकी वजह से और कोई कंपनी अच्छे कैंडिडेट्स को नौकरी देके अपने पास बुला सकती है। लेकिन अब companies एआई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है जॉब सिलेक्शन के लिए। इस सिलेक्शन मेथड को हम रिज्यूमे स्क्रीनिंग कहते हैं। इसकी मदद से companies को ये डिसाइड करने में आसानी होती है कि कौन सा कैंडिडेट कंपनी के लिए सही है। क्या होती है AI resume screening? AI resume screening वो प्रोसेस है जिसमें रिक्रूटर्स या हायरिंग मैनेजर एआई सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। ये कीवर्ड मैचिंग से भी ज़्यादा एडवांस टेक्नोलॉजी है। ये टूल कंपनी की हायरिंग प्रोसेस को समझता है और उसके बेसिस पर ये कैंडिडेट्स को सिलेक्ट करता है। अब एग्जाम्पल के तौर पर एक कंपनी को ऐसा कैंडिडेट चाहिए जिसके पास पाँच साल का एक्सपीरियंस है। अब AI resume screening tool उन्हीं लोगों को सिलेक्ट करेगा जो ये क्राइटेरिया को मैच करते हैं। क्या फ़ायदा होता है AI resume screening tool का? इसकी वजह से सारे कैंडिडेट्स को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलती है और किसी भी तरीके का बायस ख़त्म हो जाता है। इसके साथ हायरिंग मैनेजर का टाइम भी बचता है, क्योंकि अब उनको एक एक करके रिज्यूमे चेक करने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ ये टूल कंपनी के कैंडिडेट्स को शॉर्टलिस्ट करके भी देता है। आपने एआई को जो कैंडिडेट्स के लिए क्राइटेरिया दिया है उसी बेसिस पे वो चीज़ें शॉर्टलिस्ट करके आपको देगा। कंपनी जल्दी से समझ जाती है कि किस कैंडिडेट को इंटरव्यू के लिए बुलाना है और क्या स्किल्स है उन कैंडिडेट्स के पास। कैसे पास करें AI resume screening? अब चाहे hiring manager AI resume screening का इस्तेमाल करे या नहीं, आपको ये चीज़ें याद रखनी है अपनी सिलेक्शन को सुनिश्चित करने के लिए। स्पेसिफिक जॉब डिस्क्रिप्शन पर फोकस करें। Job posting usually specific position के लिए ही होती है, तो रिज्यूमे भेजते समय उसी पोजीशन पर फोकस करें ताकि अगर company AI resume screening tool का इस्तेमाल करती है तो ये टूल आपका रिज्यूमे सिलेक्ट करे। इसके अलावा फोकस कीवर्ड्स का इस्तेमाल करें ताकि रिक्रूटर्स को पता रहे कि आपने जॉब डिस्क्रिप्शन पढ़ी है।
फॉर्मेटिंग ज़रूरी है। आपको अपनी रिज्यूमे को साफ़ सुथरा और आसान रखना है ताकि वो आराम से एआई स्क्रीनिंग टूल को पास कर ले। इसके साथ आपको सही फॉर्मेट का भी इस्तेमाल करने की ज़रूरत है ताकि AI tool आपके रिज्यूमे को आसानी से पकड़ ले। अब एग्जाम्पल के तौर पर एम्प्लॉयज़ को वर्ड डॉक्यूमेंट ज़्यादा पसंद आता है पीडीएफ की जगह। हेडर्स आपके सही दिखने चाहिए। आखिरी चीज़ जो आप चाहते हैं कि गलत इंप्रेशन की वजह से आपका ड्रीम जॉब चले जाए। प्रोफेशनल एडवाइस ले। अगर आप अलग अलग जॉब्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आपकी कई सिलेक्शन नहीं हो रही है तो समझ जाइए कि आपके रिज्यूमे में कुछ प्रॉब्लम है। अब ऐसे केस में आपको अपने दोस्त, करीबी परिचित और एक्सपर्ट से एडवाइस लेनी चाहिए कि आप अपने रिज्यूमे को कैसे बेहतर बनाएं। सिस्टम को धोखा देने का प्रयास ना करें। अगर आप AI tool के साथ धोखा करने की कोशिश करेंगे तो आपकी रिज्यूमे रिजेक्ट कर सकता है। अब मैं इसे एग्जाम्पल से समझाता हूँ। अगर आप मल्टीपल रोल्स के लिए अप्लाई कर रहे हैं और आपको लगता है कि ये चीज़ AI tool आपको नहीं पकड़ेगा तो ये आप गलत सोच रहे हैं। इससे आपके चांसेस और भी ज़्यादा कम हो जाते हैं सेलेक्ट होने के लिए। आसान भाषा का इस्तेमाल करें। सही कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना ज़रूरी है, पर इसके साथ ये भी सुनिश्चित करें कि आपकी भाषा अस्पष्ट और सामान्य नहीं है। अपनी अचीवमेंट्स को हाईलाइट करें ताकि बाकी डिजर्विंग एप्लीकेंट्स की तरह आपको भी इंटरव्यू के लिए सिलेक्ट कर लिया जाए। तो ये थे टिप्स और ट्रिक्स जिससे आप AI resume screening tool को बड़े आराम से पास कर सकते हैं। तो I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो। अगर आपका इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मेरे से कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछेगा। ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही साथ Jansatta को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ऐसी ही और टेक रिलेटेड वीडियोस के लिए। धन्यवाद।